Good morning dear students, how are you? Are you okay? Very good. प्यारे बच्चों, आज हम धर्म शिक्षा का पाठ पाँच आर्य समाज के नियम की ओर चलते हैं। तो आप सभी जानते हैं, आप सभी ने पढ़ा भी है कि आर्य समाज के हमें दस नियम दिए गए हैं जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिनका पालन करना हम सब का कर्तव्य है। तो आर्य समाज के नियम के बारे में पढ़ते हैं। इस पाठ में हमें क्या दिया गया है, क्या शिक्षा मिलती है, किस प्रकार से आर्य समाजों के नियमों का पालन हमें करना चाहिए और इससे हमें क्या होता है, परमात्मा के बारे में इस पाठ में क्या बताया गया है, ये सब कुछ समझने की कोशिश जो है वो करते हैं। तो बोलता है, आर्य समाज के नियम केवल आर्य समाजियों के लिए नहीं बल्कि समस्त मानव जाति के लिए हैं। ये जो बोलता आर्य समाज के दस नियम बने हैं ना, ये केवल आर्य समाज में रहने वाले आर्य समाजी लोगों के लिए नहीं है। ये सारे संसार में, पूरे संसार में जितने भी लोग हैं उन सभी के लिए ये नियम जो हैं वो बने हैं। इसमें पक्षपात नहीं किया गया है, इसमें कोई भेदभाव नहीं किया गया है कि जो आर्य समाज के लोग के आर्य समाज में रहने वाले लोग हैं उनके लिए ये नियम है, वो इस प्रकार से अपना कर्तव्य निभाएं और जो दूसरे लोग हैं वो अलग तरह से अपना कर्तव्य निभाएं। इसमें ऐसा कोई भी ऐसा पक्षपात भेदभाव नहीं किया गया है तथा ये सब मनुष्यों के लिए हितकारी है। ये सारे मनुष्य समाज में रहने वाले जितने भी प्राणी हैं, सब मनुष्य हैं, वो सभी के लिए हितकारी है। ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार करना सब मनुष्य का परम कर्तव्य है और ईश्वर को मानना, उस पर विश्वास करना, ये हम सब का कर्तव्य बनता है। तो आर्य समाज के प्रथम दो नियम के बारे में इस पाठ में पढ़ेंगे हम। तो पहला नियम है सब सत्य विद्या और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं उन सब का आदि मूल परमेश्वर है। सब सत्य विद्या, जो भी सत्य विद्याएं हम पढ़ते हैं, हम जानते हैं, तथा जो भी पदार्थ विद्या, जो पदार्थ, जो भी वस्तुएं विद्या से जानी जाती हैं उन सब का आदि मूल, उन सब को प्राप्त करने वाला, उन सब को देने वाला, उन उन सब का आदि मूल जो है वो परमात्मा है। व्याख्या, इस नियम में दो बातें बताई गई हैं। सब सत्य विद्याओं का आदि मूल परमेश्वर है। जो भी सत्य विद्याएं हैं, जो भी विद्या हम जानते हैं सत्य हैं, वो उनका आदि मूल, उनको प्राप्त करने वाला परमेश्वर है। जो भी सच्चे ज्ञान है उन सब का स्रोत, स्रोत होता है भंडार, परमात्मा है। जो भी ज्ञान है, जो भी जिस भी ज्ञान के बारे में हम जानते हैं, जो भी ज्ञान की बातें हम जानते हैं, उन सब का स्रोत भंडार है परमात्मा। उसी ने सृष्टि के आरंभ में समस्त मानव जाति के लिए वेदों का ज्ञान दिया। अब हमारे पास ज्ञान कहाँ से आया? वेदों से आया। वेद कहाँ से आए? ये परमात्मा ने दिए। कैसे दिए? ऋषियों के माध्यम से हमें जो है वेदों का ज्ञान हुआ, उन्होंने वेद रचे। ठीक है, आपने थर्ड क्लास में भी पढ़ा होगा कि चार ऋषि हुए, उनके हृदय में परमात्मा ने ज्ञान दिया वेदों का, और उन्होंने चार ऋषियों ने चार जो है ये वेद लिखे, तो उससे हमें ज्ञान हुआ। जिस प्रकार पिता अपनी संतान को सभी हितकर बातें बताता है, इसी प्रकार परमेश्वर ने वेदों के ऐसे उपदेश दिए हैं जिन पर चलते हुए संसार के लोगों का कल्याण होता है। जिस प्रकार माता पिता अपने बच्चों को अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, उसी प्रकार परमात्मा ने भी वेदों वेदों के माध्यम से हमें बहुत सारी बातें बताई हैं जिससे हमारा, हम सब लोगों का कल्याण होता है। मनुष्य ज्ञान में भूल हो सकती है। मनुष्यों के ज्ञान, मनुष्य जो है, मनुष्य के पास मनुष्य द्वारा दिए हुए ज्ञान में भूल हो सकती है, लेकिन वे ज्ञान झूठा भी साबित हो सकता है। जो मनुष्य का ज्ञान होता है वो झूठा भी साबित हो सकता है, लेकिन लेकिन बोलता है, परंतु परमात्मा द्वारा दिया हुआ ज्ञान सीधा सच्चा और भ्रम रहित है। जो परमात्मा से हमें ज्ञान प्राप्त होता है वो हमेशा सच है, सीधा है और भ्रम रहित है, उसमें कोई भी भ्रम नहीं है। उसके बाद सब विद्या, दूसरा जो है, सत्य विद्याओं से सृष्टि की जिन वस्तुओं का ज्ञान होता है उन वस्तुओं का आदि मूल भी परमेश्वर है। और जो सत्य विद्याएँ हैं जैसे, ठीक है, सूर्य, चंद्रमा इत्यादि जो भी हैं ये, इन सब का आदि मूल, इन सबको देने वाला भी परमात्मा है। मनुष्य विज्ञान के बल पर अनेक खोजें कर रहा है। इन खोजों के द्वारा उसने विद्युत शक्ति, अणुशक्ति, वाष्प शक्ति, रेडियम आदि पदार्थों का पता लगाया। इनका भी आदि मूल परमेश्वर है, इनको भी प्राप्त देने वाला परमेश्वर है। मनुष्य ने अनंत ब्रह्मांड में अनेक सूर्यों तथा अनेक ग्रहों का पता लगाया। इन सबको निर्माण करने वाला भी परमात्मा है। अनेक ग्रह हुए, अनेक सूर्य हुए हैं, सूर्य का पता चला, ग्रहों का पता चला, इन सबको देने वाला, इन सबको प्राप्त करने वाला, इनका भी आदि मूल जो वो परमात्मा ही है, परमपिता परमेश्वर ही है। उसके बाद आर्य समाज का दूसरा नियम है। दूसरे नियम में परमात्मा के नामों का विशेषण किया गया है। ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप, निराकार, सर्वशक्तिमान, न्यायकारी, दयालु, अजन्मा, अनंत, निर्विकार, अनुपम, सर्वाधार, सर्वेश्वर, सर्वव्यापक, सर्वांतर्यामी, अजर, अमर, अभय, नित्य, पवित्र और सृष्टि करता है, उसी की हमें उपासना करनी चाहिए। तो ये परमात्मा के विशेषण है, इनकी व्याख्या हम आगे पढ़ेंगे। तो आप जो है यहाँ तक अपने धर्म शिक्षा की पुस्तक में यहाँ तक पाठ को एक दो बार फिर पढ़ेंगे, उसके बाद ही हम आगे परमात्मा के नामों के विशेषणों को व्याख्या सहित जो है समझने और पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आज का विषय यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।